बच्चों आज हम लोग हिंडी ब्याकरन पार्ट फोर संग्या का रिवीजन करेंगे जैसा कि हम लोग का फर्स ट्रम एक्जाम को जो सिले बस दे उसके अनुसा आज हम लोग संग्या को पढ़ेंगे यहां पर है कि संग्या किसे कहते हैं या संग्या की परिभासा क्या है तो पेज नमबर 21 में यलो कलर से जो बॉक्स बना हुआ उसके अंदर में देखिए उस परिभासा किसी वस्तू, ब्यक्ती, अस्थान, प्रानी और भाव के नाम का बोट कराने वाले सब्त को संग्या करते हैं जैसे लाल बहादू, सास्त्री, कुतुब मिनार, हाथी, भारत अब है कि संग्या की भेद, संग्या की कितने भेद हैं तो आपके पुस्तक में संग्या की तीन भेद दिये हुए हैं लेकिन ऐसे संग्या के पाँच बेद होते हैं लेकिन अभी आप लोगों को सिर्थ तीन बेद को भी पढ़ना है इसलिए आपके पुष्टक में तीन बेद दी गई है पहला है ब्यक्ति वाचक संग्या दूसरा है जाति वाचक संग्या अब हम लोग बैक्ति वाचक संग्या को देखेंगे जिस सबसे किसी विशेश बैक्ति वस्तु और अस्थान का बोध होता है उसे बैक्ति वाचक संग्या करते है अब इसे बैक्ति वस्तु और अस्थान का जो बोध होता है उसे बैक्ति वाचक संग्या करते है जैसे लतामंगिस का कलर्स एफिल टावर यह हो गया अपका बैक्ती हो गया वस्तू हो गया और यह अस्थान हो गया यहाँ पर आपके पार्ट में कुछ अन्य बैक्ति वाचक संग्याएं दी गई है परवतों के नाम, दीनों के नाम, इमारतों के नाम, ब्यक्तियों के नाम, परवों के नाम, देशों के नाम, नदियों के नाम, खेलों के नाम अब हम लोग जाती वाचक संग्या को पढ़ेंगे जिन सब्दों में से एक ही प्रकार के सभी प्रानियों या वस्तूं का वोध होता है उन्हें जाती वाचक संग्या करते हैं जैसे मजदूर, किताब, घड़ी, मक्खी ये सभी जाती वाचक संग्या है अन्हे जाती वाचक संग्या भी आपके पार्ट में दी गई है नदी, पहार, फल, सबजी, आदमी, पेड, फूल, इमारत, अध्यापक, अध्यापिका, खिलाडी, पसू, पक्षी, बच्चे, मंदिर, मस्जित, गिज्यागर अब हम लोग भाव आचक संग्या को पढ़ेंगे जीन सब्दों से किसी व्यक्ति या वस्तु के गून, दसा, इस्थिती या भाव आदी का पता चलता है उसे भाव आचक संग्या करते हैं जैसे प्यारा, यहां बच्चे मा जो है बच्चे को ली लिए और इसके विसे में बताया गया है कि बच्चा जो है बहुत ही प्यारा है मिठास, यहां चोकलेट जो है डायरी मिल्क है इसका मिठास के बारे में बताया गया है यहां बच्चा का बच्चपन के बारे में, महीला की सुन्दर्ता की विशे में, यह सब जो है भाव है, तो यह भावाचक संग्या है, कुछ अन्नी भावाचक संग्या भी है, गोंदोस और अवस्था, भलाई, बुराई, अच्छाई, करवाहट, नमकिन, खटा, आदी, यह स अब हम लोग यहां पर जाती वाचक संग्या से भावाचक संग्या से बनाना सिखेंगे, जैसे कि मानो, मानोता, बच्चा, बच्चपन, विसेसन से विनम, विनमरता, मिठा, मिठास, सर्वनाम से अपना, अपनापन, पर प्रायपन, क्रिया से लिखना, लिखावट, चलना चाल तो यह सब आप लोग उंचे कक्सम में जो जाएंगे तब उसको विस्तार से पढ़ेंगे अभी आप लोग को इतना ही पढ़ना है जैसे कि यहाँ पर देखिए संग्या किसे कहते हैं उसके कितने भेद होते हैं तो यहाँ पर मैं कॉपी में लिख दी हूँ संग्या किसे कहते हैं किसी वस्तू, व्यक्ति, अस्थान, प्रानी और भाव के नाम को बोध कराने वाले शब जो हैं संग्या कहलाते हैं जैसे लाल बहादू सास्त्री, कुतु मिनार, हाथी, भारत संग्या के भेद यहाँ पर मैं दी हूँ संग्या के पांच भेद होते हैं और नोट भी लिख दी हूँ अभी आप लोगों को तीन भेद ही पढ़ना है इसलिए इसको ध्यान दीजेगा यह शर्त को नहीं लिखेंगे अपनीा कापी में इसको नहीं लिखेएंगे. यहाँ पर आपने भी लगो मैं इसी बतला दे रही हूं, आप Nikki, संगय की फाज़वेद होते हैं. और यहाँ पर संगय की तीन भेद होते हैं. उसको लिखना है. बेटी वाचक संगय, बेटाती वाचक संगय, बहाव आचक संगया चौथा है जो समूव आचक संगया है और पाच्वा दरभी आचक संगया लेकिन ये दो आप लोग उचे कक्षा में जब जाएंगे तब आप लोगों को पढ़ना है बहाव आचक संगया किसे करते हैं जीन सब्दों से किसी व्यक्ति या वस्तु के गून दसा इस्तिती या भाव आदी का पता चलता है उन्हें भाव आचक संगया करते हैं जैसे प्यारा, मिठास, बचपन, सुंदरता, आदी अब है जाती वाचक संगया किसे करते हैं उधारन सही तिके जाती वाचक संगया जिन सब्दों में से एक ही प्रकार के सभी प्रानियों या वस्तु का बोध होता है उन्हें जाती वाचक संगया करते हैं जैसे मजदूर, किताब, घड़ी, मक्खी, आदी, यहाँ पर देखिए कुश्चन नमबर टू, कुश्चन नमबर टू में आपका बॉक्स बना हुआ है, जैसे संग्या की चार भेद होते हैं, रोंग, तो मैं यहाँ पर काल लिख करके बॉक्स बना के गलत लिख कर दियूँ खार नमबर है, जिस सब से किसी ब्यक्ति, विशेस का बोध हो, वा जाती वाचक संग्या कहलाता है, तो यह भी रोंग है, खार नमबर कभी आंसर अपका रोंग है, कलस ब्यक्ति वाचक संग्या है, यह सही है, पहार जाती वाचक संग्या नहीं है, यह गलत है, अंगूर ख खटे मुठे भावाचक संग्या है यह सही है अब आप तीसरा नंबर कुश्चन जो है आपके पार्ट में फिलिन ब्लांक उसको भी आप लोग ध्यान से लिखें यहां पर मैं लिख दी हूँ सिप यहां पर मैं आंसर बतलाई हूँ आप लोग अपनी पॉपी में भी पूरे शब्दों में लिखेगा खार नंबर है हिंदी हमारी राश्वासा मानी जाती है खार नंबर कठिन परिश्रम से सफलता अवश्य मिलती है थर्ड नंबर है भारत की राजधानी दिल्ली है घार नंबर हमेशा सच बोले जूट ना बोले अंगा नंबर महात्मा गांधी को ब आपू भी कहा जाता है अब है चौथा नमबर कोश्चन नेम लिखित वाक्यों में से संग्या सबचाटना है आप लोगों को यहां पर से संग्या सबचाटना है रिती का अच्छी लड़की है रिती का कैसी लड़की है तो अच्छी लड़की है तो अच्छी क्या हुआ भाव राधिका कर जैपूर जाएगी यहां पर स्थान कबोथ करा रहा है इसलिए यह ब्यक्ति वाचक संग्या अनानस एक फल है तो फल भी जो है अपका जाती वाचक संग्या में आया है गंगा एक पवीत्र नदी यह गंगा अगर रहतने से यह हो गया गंगा जो हो गया बेक्ति वाचक लेकिन यहां दिया गया है एक पवीत्र नदी है इसलिए जाती वाचक यह आपको मेहां पर यह शब्द जो है मैं समझाने के लिए लिखी हूँ यह वाला सब सिर्थ समझाने के लिखी हूँ इसको आप लोग नहीं लिखेंगे जाती वाचक संगय लिखेंगे नदी जो है जाती में आ रहा है इसलिए आप लोग जाती वाचक संगय लिखेंगे वह बहुत प्यारा है प्यारा शब जो है भाव बतला रहा है इसलिए भाव आचक संगय आ है नीम लिखित नीचे लिखे वाट्यों में से भाव आचक संगय छाटना है तो यहाँ पर आप लोग गर्मी, क्रोध, दुखी, प्यार, और बच्वारा इसी इस नमबर में नहीं बतला है इस नमबर आपका पूरा इस पार्थ में जाती वाचक में दिया जिए गया है आप लोग यहां से धूंद करके आपण स्वह अपने से लिखिए गा यहां नीचे फर्स्ट में जाती वाचक लिखेगा, सेकेंड में ब्यक्ती वाचक लिखेगा, जो शब जाती में है उसको यहां यहां लिखेगा, यह सारा होमक जो है आप लोग हिंदी ब्याकरम कॉपी में बना लीजिएगा